नमस्कार दोस्तों मैं हो ऑफ भी जगड़ा आप देख रहे हैं Help in Hindi दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में आज बताने वाला हूं कि आप अपनी बेटी को एक लाग कानुदान कैसे दिला सकते हैं अगर आपके घर में कोई कन्या है या आपके घर में कोई बेटी है और उसको आप सरकार के दुवारा 1,18,000 रुपए कैसे दिलवा सकते हैं जब वो 21 साल की हो जाएगी बात करने वाला हूँ आज इस वीडियो में लाडली लच्मी योजना की जी हाँ दोस्तों लाडली लच्मी योजना क्या है और आपको कैसे घर बैटे ऑनलाइन अपलाई करना है क्या उसकी क्रेटेरिया है और कैसे आपको 1,18,000 रुपए सरकार आपको देगी बताने से पहले मैं दोस्तों आपको एक बात और कन्फरॉम करतूं ये योजना कीवल मदप्रदेश सरकार द्वारा लाउंच की गई है तो उसमें कीवल मदप्रदेश सरकार जो मदप्रदेश की निवासी है मूले निवासी है उन्हीं को इसका लाब मिलने वाला है तो अगर आप मद्द परदेश से हैं और आपके कोई बेटी है तो आप इस वीडियो को देखते हैं लाइस्ट तक मैं आपको बताने वाला हूँ step by step कैसे आपको लाडली लच्मी योजना में अपलाई करना और इसका क्या है पुरा प्रोशेश सब्सक्राइब करें हेल पर हिंदी चैनल को और इस घंटे के आइकन पर भी रबाए हमारे लैटेश्ट वीडियो और अपडेट पाने के लिए तो सब्सक्राइब मैं आपको यह बता दूं कि लाडली लच्मी योजना है क्या दोस्तों तो लाडली लच्मी योजना म Wanna PrדES शर्कार देवारा start कीई है दोस्तों इसमें आपको 21 साल की जब कोई लड़की हो जाएगी आपकी अगर कोई कन्या है और इसमें 21 साल की जब वो हो जाती है तो आपको एक लाग रुपए सरकार के द्वारा दिया जाता है अब इसकी condition क्या है दोस्तों इसमें कौन apply कर सकता है इसमें सबस्पहली condition यहीं कि मद्ध प्रदेश का मूल निवासी हो और उसकी लड़की एक साल के अंदर सबोच दर लड़की आपकी आज पैदा होती तो एक साल के अंदर कभी भी आप apply कर सकते हैं एक साल के बाद अगर आपको apply करवाना है तो आपको अपने district magistrate मतलब collector से मिलना पड़ेगा और दोस्तों यह आप तीन माद्देम से कर सकते हैं सास्पहल आंगनवारी में registration करवा सकते हैं या लोग से वाकेंद में आप registration करवा सकते हैं या आप खुद registration कर सकते हैं तो मैं आपको पताने वाला हूँ कि आप खुद कैसे online घर बैटे registration कर सकते हैं अब इसमें आपको benefit क्या म मिलने वाला है दोस्तों ये भी जान लेते हैं टोटल अमाउंट दोस्तों आपको इसमें 1,18,000 रुपई मिलेगा 21 साल में तो अब उसका distribution कैसे हुआ है सबसपहले अगर आपकी लड़की जब 6th क्लास में पहुँचेगी तो आपको 2,000 रुपई दे दिया जाएगा जब आपकी लड़की 9th क्लास में पहुँचेगी तब आपको 4,000 रुपई दिया जाएगा जब आपकी लड़की 11th में पहुँचेगी तो आपको 6,000 रुपई दिया जाएगा जब आपकी लड़की ट्वल पर पहुंचेगी तब भी आपको 6,000 रुपई दिया जाएगा तो टोटल ये 4, 6, 6 में 9 में 11, 12 भी क्लास मुझे तो टोटल मिला के आपको 18,000 रुपई यहां पर दे दिया जाएगा दोस्तों और जब आपकी बच्ची 21 साल की होती इसके बाद आपको एक लाग रुपई कचे वो भी दे दिया जाएगा तो कुल मिला के आप एक लाग 18,000 रुपई का अनुदान पा सकते हैं गॉवर्मेंट के द्वारा तो चलो दोस्तों पर टाइप करें लाडलीलस्मी.com ये लिंक आप देख रहे होंगे इस पर टाइप करेंगे तो आप आप आएंगे इस लिंक पर तो अब इस लिंक पर आप देखीएगा दोस्तों ये इनकी ओफिशल वेबसाइड आप थोड़ा जम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर देखा है जन सामान के लिए आवेदन तो आप इस पर क्लिक करते हैं जैसे तो आपके पास ये पेज पनोक आ जाता है दोस्तों लाडलीलस्मी ये ये लाडली भी इसको बोलते हैं तो इसमें देखो आवेदन तीन टाइप से दिया आवेदन लोक शिवा प्रवंधन दोरा आवेदन जन समान दोरा आँगनवाडी की दोरा है तो हमें करना आवेदन जन समान के दोरा खुद करना है तो हम इस पर आप click करतेंगे तो जैसे आप click करेंगे तो ये बहुती simple form है दोस्तों बहुत आसानी से भrin जगे तो मये मध्द 보여sn का मोल निवासी हूँ तो आपको कि हाँ पर ही क्लिक करना है तब यह आप अपलाई कर पाएंगे मैं आए करदाता नहीं हूँ दोस्तों यहाँ पर आपको नहीं क्लिक करना है किस बालका है तो आप दिन किया जा रहा है प्रिथम यादुति कि यह नहीं आपको दो आप्शन आ रहे हैं पहली यादूसरी ठीक है बालका का पंजियन आंगनकारी में कराया जा चुका है इसको आपको पंजियन कराना बहुत जरूरी है दोस्तों यह बहुत आसानी करा सकते हैं आंगनवारी केंद जाएगा वहाँ प आपको सिल्फ हिंदी में ही भरना है अगर आप इंगलिस में भर रहे हैं तो आपको यूनी कोड इंपूट टूल आपको डाउनलोड करना पड़ेगा इसके बाद यह फॉम भर पाएंगे आप तो अब आपको करना क्या है इसमें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बालका का व्यक्तिकत नाम भरना है बालका का उप नाम क्या है बालका की जन्मितिती भरनी है बालका की यहाँ पे कहां पे आश्पिताल में जन्मितिती भरनी है या घर पर हुआ यह डिटल भरने के बाद बालका के माता का नाम माता को पिता का नाम उपनाम आयू आधार संक्या दोनों लोगों को भरनी है अब नीचे ये तो बहुत सिंपल है दोस्तों भर लेंगे आप परवार की जानकारी भरनी है बालका के कितने भाई बहन है आवेदक का वर्ग क्या है ठीक है परवार के शुरूत भरनी आई कितनी है आपक का सुची नाम है या नहीं है जो भी है आप डेटेल अपना है आप पूरा फिल कर दें अब नीचे आते हैं बालका के टीका करन के श्तिति ये आपको चुनना है आपने बालका के टीका करन कराया है या नहीं कराया अब पत्र चार है तू जानकारी मकान नंबार आंगन वार देना है, जो भी है, अगर आपको कुछ 중에 कुछ भी नहीं पता है, बिरूज कुछ पता है, आपको इसमें अपना टेल भर्णा है, अब निम्द प्रमालपत्र ipload करें दोस्तों, बालका का डिका करन कार्ड, जच्चा बच्चा कारड इसको बोलते हैं जो कि आंगन पारी से बनता है, यहाँ पे आपको अप्लोड करना पड़ेगा, परवार नियोजन का प्रमार, दोस्तों अगर आपने आप की दो लडकियां हो गई हैं, तो आप माता या पिता को परिवार नियोजन में रेजिस्टेशन कराना पड़ेगा तो उसका यहां पर प्रमालपत अपलोड होगा बालका के माता-पिता के फोटो यहां पर अपलोड करनी पड़ेगी और निवास प्रमालपत अपलोड करना पड़ेगा इसकी लिए कि आप मदब्रदेश की निवा आप क्या होगा दोस्तों आपका भी जैसे सुरच्छत करेंगे तो आपका भी यहां पे एक काम खतम नहीं होता है आपको क्या करना है इवे एक प्रिंट का ओप्षिन आएगा उस फॉर्म को आप प्रिंट कर लीजिए और अपने सारे दस्तावेज लेकर आप आपके जो भी नजदीक में लोग से वाकिन पढ़ता है ठीक है दोस्तों परियोजना कर रहे है जो भी पढ़ता है वहां पर जाईएगा और अपने डाकुमेंट का वेरिफिकेशन करा लीजिएगा तो वहां पे आपको वो पूरा डेटेल आपको दे देंगे ठीक है बस आपने ऐसे अप अप्लाई करना आपको जैसे आपका वो इंफॉर्मिशन प्रवाइड करें तो आपका जो भी जब नाएंध किलास या सिर्फ लड़की होगी आपको पैसा आने लगेगा तो यह था पूरा लाड़ी लच्वी योजना के बारे में दोस्तों अगर यूडियो आपको ज्यादा ज्यादा करें इसमें और भी लोग इस योजना का लाप उठा पाएं जो सरकार प्रवाइड करवा रही है तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस रेड़ कर लगे बटन पर क्लिक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिएगा फर्दर अपडेट एल्लेटेस्ट वेडियो पाने के लिए आप से भी के लिए फिरी बनाता हूँ यह फिरी में सब्सक्राइब्शन का कोई पैसा नहीं लगता है दोस्तों इस फिरी म मुआल पर देख रहे हैं तो वहाँ भी सब्सक्राइब लिखाओ और एक गंटी बनी होगी आपको दोनों पर क्लिक कर देना है नमस्कार